हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Pratham Upchar में। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ और मेरे बेल आइकॉन बटन को दबाएँ ताकि आपको मेरा आने वाला वीडियो सबसे पहले मिले।
दोस्तों, हमारे शरीर पर कई तिल होते हैं। हर तिल का अपना एक महत्व होता है। दोस्तों, शरीर पे होने वाले तिल हमें शुभ और कुछ अशुभ संकेत देते हैं। ये हमारे भविष्य के बारे में हमें जानकारी भी देते हैं और हमारे स्वभाव को भी बताते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि हमारे शरीर का कौन सा तिल हमें किस प्रकार से मदद करेगा या कैसा फल देगा। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, अगर आपके होठ पर तिल है तो इसका मतलब है आप प्रेमी हृदय इंसान हैं। यदि आपके होठों पर तिल है तो इसका मतलब है आपका दिल बहुत साफ सुथरा है और आप सबसे प्यार करने वाले व्यक्ति हैं और आपका व्यवहार बहुत ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों, यदि आपके गालों पर तिल है तो यह एक शुभ फल देता है। बाएं गाल पर तिल होना व्यक्ति को संघर्षशील बताता है और दाएं गाल पर तिल होना व्यक्ति को धनी बताता है। दोस्तों, यदि आपके कानों पर तिल है तो इसका मतलब है आपकी आयु बहुत लंबी होने वाली है। यह जीवन को बहुत अच्छे से भोगते हैं। इसका मतलब है ये जीवन के हर पल को आनंद पूर्वक उपयोग करते हैं और इनका जीवन बहुत ही अच्छा होता है। दोस्तों, यदि आपके कमर पर तिल है तो इसका मतलब है कि आपको उम्र भर कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वही पेट पर तिल होना यह बताता है कि आप भोजन के बहुत ज़्यादा इच्छुक माने जाते हैं। दोस्तों, यदि आपके नाक पर तिल है तो यह बहुत सौभाग्यशाली माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिस व्यक्ति के नाक पर तिल होता है वह देश विदेश की यात्रा करता है और साथ ही यह व्यक्ति बहुत ज़्यादा गौरवपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, यदि आपके माथे पर तिल है तो आपको बहुत मान सम्मान प्राप्त होगा। अगर आपके माथे के दाहिने ओर तिल है तो इसका मतलब है आप बहुत धनी होने वाले हैं। और अगर आपके भौं के बीच में तेल है तो इसका मतलब है आप बहुत लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। अगर आपके सीने पर तिल है तो वह आपके जीवन साथी से प्यार को दर्शाता है। इसका मतलब है आप अपने जीवन साथी से बहुत प्यार करते हैं। और अगर बाईं ओर तिल है तो यह इसके ठीक विपरीत प्रभाव देता है। दोस्तों, यदि आपकी हथेली पर तिल है, जी हाँ दोस्तों, यदि आपकी हथेली पर तिल है तो इसका मतलब है आपको पैतृक संपत्ति, धन दौलत मिलने वाला है। इसका मतलब है आपको अपने पिता या अपने दादाजी की संपत्ति मिलने वाली है। दोस्तों, यदि आपके गले पर तिल होता है तो माना जाता है कि ऐसा व्यक्ति बहुत ही भावुक होता है। वह बहुत छोटी-छोटी बातों को दिल से लगा लेता है और बहुत जल्दी भावुक हो जाता है। धन्यवाद दोस्तों।